हेलो फ्रेंच वैलकम तू आवर चैनल आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तीन ऐसे अप्लिकेशन के बारे में जिसका यूज करके आप अपने फोन की स्पेश भी सेव कर सकते हैं और इससे आपकी बैटरी की हेल्थ भी ठीक रहेगी और आपका टाइम भी सेव हो ज तो पहला एप्लिकेशन है जिसका नाम है स्मार्ट किट आपको इस एप्लिकेशन में एक ही एप्लिकेशन में काफी सारे टूल्स मिल जाते हैं और एप्लिकेशन काफी लाइट वेट है जिससे कि आपका स्पेश भी बच जाता है तो आप देख सकते हैं आप ए काफी सारे टूल्स है इसमें फ़ला नोट पैड है आप यहाँ पे कुछ भी टाइप करके सेव रख सकते हैं इवेन आप यहाँ पे वाइस टाइपिंग भी कर सकते हैं और इसमें आपको ट्रांसलेटर भी मिल जाता है आप यहाँ पे इसरसाइज रूटीन भी सेव करके रख सकते हैं आपको फ्री म्यूजिक भी मिलता है यहाँ पे और फाइल मेनेजर ट्रिम आउडियो आप यहाँ पे आउडियो को ट्रिम भी कर सकते हैं मेट्रोनोम, रिकॉर्डर, और फ्लस लाइट भी है, मिरर, मैगनिफायर, और बारपोर्ड स्कैनर भी है, आपको क्लीनर भी यहाँ पर मिल जाता है, जिससे कि आप अपने अप्लिकेशन की केज को रिमॉब कर सकते हैं, तो आपको इसारी अप्लिकेशन अलग से इस्टॉल करनी नहीं पड़ेगी, जिससे कि आपका काफी हद तक स्पेश सेव हो जाता है फोन का, और बैटरी शेवर भी आपको यहाँ पर मिल जाता है, इस्टोब बाच काफी यह आप यहाँ से यूज कर सकते हैं, चेकलिस्ट रिमायनडर, आप यहाँ पर अगर आपने टू-डू-list फॉलो करना है, आपको तो आप यहाँ पर टू-डू-डू-लिस्ट भी बना सकते हैं, आपको यहाँ पर करन्सी अनुट कंवर्टर भी मिल जाता है, कैलकुलेटर के साथ साथ, और unit converter भी है आप यहां से किसी भी उनको convert कर सकते है आपको अल्टी meter भी मिलता है जिसमें कि आप compass भी है heart rate, bpm magnifier और यह shorn meter आप speedometer का भी उज़ कर सकते हैं इस application में और यह आपका vibrator meter है यानि कि आपके आसपास में कितना vibration है आप इससे देख सकते हैं तो यह काफी अच्छी application है आप इंस्टॉल कर रहे हैं दूसरा application जो है उसका नाम है smart wag आपको अपने phone को बार बार lock करना पड़ता होगा unlock करना पड़ता होगा जिसमें कि आपको लॉक बटन फ्रेश करना होता है लेकिन यह application के help से आप smartly तरीके से अपने phone को lock unlock कर सकते हैं आप देख सकते हैं आप रेस्टू वेक यानि कि जब भी आप अपने phone को केवल पे से या कहीं से भी उठाएंगे अपने हाथ में तो फोन अपने आप ब्रेक हो जाएगा यानि कि unlock हो जाएगा और यहां पर बहुत सारे settings हैं मैं आपको बता देता हूं यह देख करके तो रेस्टू वेक की settings में जागर कि आप देखेंगे तो यहां पर आपको काफी सरी option मिल जाती है यानि कि फेस्बेक अब एर कंट्रोल एर कंट्रोल मतलब कि आप अपने phone पे अपने hands अगर बेव करते हैं तो आपका phone lock या unlock हो जाएगा आप यहां से settings में आप on कर लेंगे वह एक on notification बतलब कि अगर आपके phone में कोई भी notification आता है तो आपका phone automatically wake हो जाएगा अगर आपने इसे on कर रखता है तो और इभेन आप उन apps को block भी कर सकते हैं जिन apps की notification important नहीं है तो आपकी battery भी से save होगी slip in pocket अगर आप air control on करके रखा है तो आपका phone जब आपके pocket में होगा तो वह automatically on off होता रहेगा तो आप इसे mark कर देंगे तो वह वाली जो problem है वह नहीं होगी और यह slip on table अगर आपका phone table पर रखा होता है तो यह automatically unlock हो जाएगा यानि कि slip हो जाएगा आपको यहाँ पर settings में save करनी होगी sensitivity and time short अब तीसरे application जो है उसका नाम है easy gesture launcher तो एक काफी अप्लिकेशन है जो आप icon देख रहे है एक icon उसी की है तो इसकी help से आप किसी भी application को किसी भी screen से open कर सकते हैं basically आपको किसी भी application को open करने के लिए menu में जाके search करके open करना पड़ता है like this लेगन इस application की help से आप easily कहीं से भी open कर सकते हैं आपको पहले gesture add करना होता है इसमें मैं एक gesture add कर रहा हूँ इसमें की application select करके मैं Pixar को select कर लेता हूँ अब आप इसे directly अपने home screen से ही launch कर सकते हैं यानि के बीना वेन्यू में search किया है यह open हो गया है तो इसकी help से आप अपनी काफी time बचा सकते हैं और आप देख सकते हैं आप मैंने पहले से gesture add करके रखा है कुछ तो यह application काफी helpful है आपकी productivity बढ़ाने में इस तरह से आप किसी भी screen से आप launch कर सकते हैं किसी भी application को या आपने favorite application को तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो like करें, subscribe करें और दोस्तों में share करें थैंक्स पूर वाचिंग